हर महीने आता, जब आपके हिरदय में कभी कोई बात आ जाए कि बाबा आज मेरा मन ये कह रहा है, और आपको सुनना है बाबा, आपको सिकारना है बाबा, आपको मेरे मन की बात जानना है बाबा है, बस हाथ में चंदन लगाया, बेल पत्री का भाग इस तरह से पकड़कर, शिवजी से अपने हिर्दय की बात कहकर मेरे देवदी देव महादेव से दिल से कहकर अशुक सुन्दरी वाली जो जगा होती है आपको बताया है अशुक सुन्दरी का जो इस्थान होता है ये शिवलिंग या अशुक सुन्दरी की जगा इस बेल पत्र को अशुक सुन्दरी वाली जगापर जहां शिवलिंग है शिवलिंग की साइट पर पहले नंबर की पत्ती का मुख होना चाहिए बस उसको रख दीजिए और उस पर थोड़ी देरा अपने हिरदय की बात मेरे महादेव को दिल से कहकर आ जाईए अगली सुम्बार की अश्टमी या अगला प्रदोश या अगली शिवरात्री जवाती है मेरा महादेव आपकी मनों कामना का भाव पून करता है यह शिवसत्र एक बात अपने जीवन में अवतार कर रखियेगा या सुम्बाव प्रदोश बन सके तुमारे पास में शिवालय हो या बेलपत्री का मरक्षों वहाँ दीपदान अवश्य करना चाहिए अब एक बात का इस्तमरण आपको रहे थोड़ा सा अगर किसी कामना के वश्य अगर हम दीप लगा रहे हैं या हमारे मन में कोई भावत्पन है और हम बाबा से कहना चाहते हैं कि बाबा मेरा ये कारे है आप पून करिये लाग तो फिर शुमंदिर में भी लंबी बाती का दीप आप प्रदोश या सुमर की अश्टमी या सुमार या आप शिवरात्री को बाबा से निवेदन करकर लगा सकते हैं हां विशेश जब कोई एक बहुत बहुत बढ़ी बात हो और आपके कारे में कहीं अटकल हो रही हो तो एकी दीप में दो बाता है शिव और शक्ति लंबी बाती बनाएं शिव और शक्ति के नाम से दो बाती एक सान एक दीप में भी लगा सकते हैं पर कब जब विशेश कोई आपका कारे हो और वो अटकर रहा है विशेश कोई कारे हैं और आप बाबा से प्रांथना कर रहे हो तो दो बाती का भी प्रयोग आप कर सकते हैं ऐसे शिव शत्तुर शंकर भगवान को धतूरा अब चड़ाना चाहिए उसका विशेश ज्यान रखें यह से शिवरक्त्री है प्रदोश है या तोंबार है या कोई विशेश आपका उस्तव है तो आप शिव जी को धतूरा चड़ा सकते हैं या विशेश कोई बिमारी ऐसी लग गई है या विशेश कोई तकलिफ ऐसी हो यह जिसका निवारण नहीं हो रहा है तो आप धाटूरा चड़ाँ सिवेश दोन चड़ाने का वी एक करम है हल्दी में भिंगो कर धाटूरा चड़ाया जाता है लच्छ्ष मी के लिए चंदन में भिंगो कर रातूरा चड़ाया जाता है आयू की व्रद्धी के लिए अभीर अभीर एक सफेद कलर का बौडर होता है अभीर गुलाल जो होती गुलाल में अभीर डलता है चमकदार आपने लेखा होगा तो अभीर में धतूरा जो डुबो कर चढ़ाया जाता है अभीर को लगा कर चढ़ाया जाता है वह रोग मूihatी का हुआ धतूरे का भी किश्मन होता है महराज बहुत भारी मोग है बेबारी लगए है, डॉक्टर की अपना काम कर रहे हैं गरता व्यक्ति बहुत बेमार हालत में पड़ा हुआ है तो बेलपत्री के व्रक्ष के नीचे भी शिवलिंग का निर्मान करकर घतूरा समर्पित करा जाता है जिसके रोग से मुक्ति होती है उसमें ना तो हल्दी लगाई जाती है ना चंदन लगाया जाता है ना भीर लगाय जाता है केवल बतूरा जिसके जीवन में हमेसे काटे ही मिलें बेटी बड़ी हुई तो घर में माईके में दुख देखा और माईके से गई सुस्राल में तो सुस्राल में दुख देखा सुस्राल में भी दुख देखने के बाद में भी पती को बहुत कुछ काम खुलवाया बहुत धंदे खुलवाएं नोकरी लगवाई पर वो पती बार-बार छोड़ कर आ गया बार-बार तकली भोग रहा है बार-बार कश्ट भोग रहा है फिर थोड़े दिन काम करता है थोड़े छूड़ जाता है फिर वेपार में बढ़ता है फिर छूड़ जाता है फिर कोई दुकान खुल वही थोड़े जिन अच्छी चली फिर वापिस वही घर पर आकर वेड़ गया अर्थात उसके जीवन में वह शूल तक चल रही है तो बाबा देवदी देव महादेव करते हैं ये तीन घड़ी तीन अपल तीन नक्षतर तीन समय तीन दिन में जो शूल मुझे स बेसाक महिने में जो प्रदोश आती है बेसाक के महिने में बहुत ध्यान से सुनना भाई जो अपनी जिन्दगी से बहुत तंग आ गए हो परिशान हो गए हो कष्ट में जीवन जी रहे हो बहुत दुखी हो गए हो उनके लिए यसकंद पुराण का चरितर फिर मिले ना मिल अप्रेम से सुनना भाउस पहला बेसाक महिने की प्रदोश चाहे वो सनीचरी प्रदोश हो चाहे रविवार की हो सोंबार की हो मंगल की हो बुद्वार की हो गुरुवार की हो शुक्रवार की हो शनीवार की हो कोई विवार की हो पर बेसाक महिने की प्रदोश प्रदोश का डूब रहा हो बस वबा ही हो और उस समय पर सूर्य के डुबन के तुरंट बाद बाबा को धतूर के साथ में बेल पत्री ना चड़ाते रुए बेल पत्री के ब्रक्ष के साथ काटे बावा के शिवलिन पर समर्पित करे जाते हैं महाराद अपनी जिंदगी में अर्चनों को हटाने के लिए पिर आप जिस वे पार में उत्रें जिस वे उसाय में उत्रें जिस नोकरी में उत्रें आप दिल से करें आपको तरक्की मिलेगी आप हार नहीं सकते, नीचे नहीं आ सकते, उन्नती पर ही चड़ेगे, एक विशाक मास की, प्रदोश, दूसरा, शिवरात्री के दिन, मध्यान का समय, माराज, जो बड़ी शिवरात्री होती है, माग की, बड़ी शिवरात्री के अंतरगत, मध्यान का समय, दोपाहर के ठीक बारा वजे, चाय फिर वो कोई भी दिन हो, माराज, शिवरात्री जिस दिन पढ़ रही हो, उस दिन भी धतूरे के साथ, बाबा को साथ काटे, बेलपत्री के व्रप्छ के समर्पित होते हैं मारे, इसमें आप ये वाले जो काटे हैं, जो शिवरात्री के दोपाहर बारा वजे वाले हैं, अगर कोई मधिरा पीने वाला हो, वैसन में डूबने वाला हो, कोई जुआ खेलने वाला हो, कोई गलत वैश्या व्रत्ती करने वाला, या अपने मार्गत से विचलीत कोई व्यक्ती है उसके लिए भी ये काटे बहुत काम आते हैं दूसरा पारवती तेरे द्वारा तेरे नैन अश्रू से जो प्रगटा हुआ बेल का व्रक्ष है दृतिये शूल में वहां धारण करते हैं स्रावन के महिने में जो भी दूसरा सुंबर पड़े जो भी पड़े स्रावन के महिने का जो दूसरा सुंबर होता है उस दूसरे सुंबर में रात्री के समय पर अर्थात शास्त्र अब घड़ी और पल का इसमन करेंगे तो रात्री के बजएंगे दस से बारा बज़े मारा दस से बारा के बीच में धतूरे के साथ बाबा को शूल समर्पित होता है महाराज ये भी हमारी बांधाओं को हमारी तकलीफों को वेपार विसाय के लिए नोकरी सर्विस के लिए बहुस सारे एक्जाम में पेट लिए गवर्मेंट एक्जाम के लिए बेट लिए नई हो रहा ये तीन बार मेरे शंक्तर को बेलपत्री के ब्रक्ष के शूल समर्पित होते हैं उसका आनंद पाना और उससे अपने को सुप्राप्ट को पोदा है कि बाबा बोलेनाद जी के नएन शुरू से जो प्रगट हुआ वो रुद्राक्ष का पोदा है माता पारवती के नएन शुरू से जो प्रगट हुआ वो बेलपत्री का पोदा है और उमा और महेश जिस महेश के वंसज हैं महेश्वदी जिनकी बारा खाम प्रगटी है भगवान महेश के द्वारा वो महेश उमा उमा और महेश का जो चरित्र है कि उमा और महेश का जब प्रगट हुआ उमा और महेश जब दोनों आनंद में भिषोर होकर जब चलते हैं और दोनों के बेठने से टप मुद्रा से जो पोधा उत्पन होता है वो शमी का पोधा शमी का पोधा तो एक बात द्यान रखिए शिवजी के द्वारा जो निर्मित हुआ उसमें कोई शूल नहीं है उसमें कोई काटे नहीं है पारवती के द्वारा जो निर्मितुवा बेलपत्री का पोधा उसमें खाटे हैं और पारवती के मिलन से भी जो उत्पन हुआ है शंकर के साथ में उसमें भी खाटे हैं शमी के पोधे में भी खाटे हैं शमी के विरत्चमें भी खाटे हैं तो पारवती जी इसकंद पुराण में प्रिश्ण कर रही है भोले नाच जी से कि प्रभू मुझे ये वताओ कि आपके द्वारा जो निर्मित हुआ उसमें शूलता नहीं है पर मेरे द्वारा जो निर्मित हुआ उसमें शूल क्यों आया है उसमें काटा क्यों आए आए थोड़ा समाता हूँ मेरी जीजियों आपको थोड़ा बुरा तो लगेगा इस प्रसंग को सुनकर पर लग जाए पर आज कथा निकली है तो सुन लो कि शिवजी जिस रुद्राक्च को उत्पन कर रहे हैं उसमें शूलता नहीं है पर पारवती जी जो संग में मिली है उसमें भी शूलता है और पारवती के द्वारा जो प्रगट हुआ बिल पत्र उसमें भी शूलता है तो भगवान महादेव बोलते हैं पारवती मैं तुझे कुछ कहूं और कहने पर तुझे तेरे हिर्दाएं में कोई बात चुब है शूल लगे तो मुझे ठीक नहीं लगेगा नहीं नहीं आप कहिए परवु मैं सुनने के लिए तैयार हूँ आप तो बोलो कि कारण क्या है भगवान करते हैं पारवती बसंतर इतना है नारी का जो सुभाव होता है इस तरी का जो सुभाव होता है उसके हिर्दाएं में छोटी छोटी बात के शूल बहुत होते है जेठा देवरानी ने ये कह दिया तुमारी मम्मी ये बोल दी तुमारे पापा ने ये कह दिया तुमारे बहनों ने ये कह दिया तुमारे भाई ने ये कह दिया तुमारे रिश्कजार ने ये बोल दिया ये ये नारी के भीतर ये शूलता रहती है तो पारवती जी बोली कि जितना त जिब बोले बस पारवथी बात इतनी सी है, कि जब मैं आराधना करने बेटता हूँ, तो मेरी दृष्टी में संमुक में कुछ नहीं होता, कि कोन ने क्या कर आए? कोन क्या बोलाए? कोन क्या कर रहा है? उससे मुझे मतलब नहीं होता, उससे मुझे कोई मतलब नहीं पर पारवती जब तु अराधना करने भी बेटती है न तो तेरी चित्त ब्रत्ती में कहीं न कहीं किसी न किसी रूप में कोई शूल आही जाता कई माताओं की आदत देखी साथ भगवान की सेवा करने बेटी है तो भी भीतर थोड़ा सा शूलता भरी हुई है महाराज बताओ इतने सारे भगवान इकटे कर लिये मैंने बोला तब उसे कि वहां रख ले थी बताओ इतने सारे यहां पर लाकर रख दी है अब इसकी सेवा करना पड़ रही है अब ये करना पड़ रहा है परशाद लेने के लिए रसोई घर में गई बगवान का भूग लगाने के लिए तो उसमें भी शूलता आ गई इपते घंटों से मैं समान ढूंड रही फिरीज में मिली नीरा में रखे गई थी बगवान जान रहे हो तो शूलता है अर्थाथ कहीं न कहीं नारी के जीवन में शूलता बणी हुए है और पारवती जब तुम भजन करो तब करो साधना करो भक्ती करो उसमें शूलता नहीं होना चाहिए पार्वती जी ने ख़ा भोले ना तो क्या आप मुझे स्विकार नहीं करेंगे बिलपत्री के रूप में क्या मुझे स्विकार नहीं करेंगे शमी पत्र के रूप में पद्म पुराण, इस्कंद पुराण, लिंग पुराण, नरवदा पुराण, और्श्यु महा पुराण, यह सारी पुराणे वर्णन करती है, पारवती जी का खंड आनंद वर्चत कर रहा है, वर्णन कर रहा है, पारवती खंड वर्णन कर रहा है, सती खंड वर्णन कर रहा ह उमा सहीता मढणन कर रही है